नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भोपाल समेत मध्य प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में तापमान में गिरावट देखने को मिली, भारी भयंकर गर्मी से राहत मिली तो कई जगहों पर दोस्तों बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में बदलाव होने के आसार भी है। तो लू से राहत मिलेगी कि नहीं? अगर आप भी जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत पूरे मध्य प्रदेश में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप कहां पर रहते हैं मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में भीषण गर्मी के बीच लोगों को राहत मिली है। प्री मानसून के चलते प्रदेश की राजधानी भोपाल समेत कई जगहों पर दोपहर के बाद तेज हवाओं के साथ बारिश हुई, जिससे तापमान में गिरावट आई है। छतरपुर के बीजापुर और निवाड़ी में पृथ्वीपुर सबसे गर्म रहा। बीजापुर में तापमान 45.8 के करीब और यहां पर निवाड़ी में 45.5 के करीब दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि केरल में एक दिन पहले दोस्तों जो है दस्तक देने के बाद मानसून तेजी से आगे बढ़ रहा है। भोपाल में बयालीस पॉइंट पांच, इंदौर में उनचालीस पॉइंट तीन, जबलपुर में बयालीस पॉइंट एक, ग्वालियर में चौवालीस, उज्जैन में बयालीस पॉइंट पांच के करीब तापमान है। यहाँ पर दोस्तों अगले 24 घंटों के दौरान इन जिलों में अच्छी खासी बरसात की गतिविधियों के साथ गरज चमक के साथ येलो अलर्ट जारी किया है और पूरी तरह से गर्मी से राहत मिलेगी इन जिलों में। तो दोस्तों ध्यान लगा के सुनिएगा आपका जिला है कि नहीं इसमें। तो भोपाल में अगले दो दिनों तक अलर्ट है और मौसम विभाग की माने तो आंधी और गरज चमक के साथ बरसात होगी। भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, श्योपुर कला, मुरैना, भिंड, शिवपुरी, अशोकनगर, विदिशा, रायसेन, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, खंडवा, बुरहानपुर, खरगोन, बड़वानी, सागर, पांडुना, छिंदवाड़ा, छतरपुर, दमुआ, पन्ना, मैहर, कटनी, सिवनी और बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर समेत श्योपुर कला, सिंगरौली, अशोकनगर, मुरैना, अनूपपुर, डिंडोरी, बालाघाट, मंडला और यहाँ पर दोस्तों जो है ना सिवनी, छिंदवाड़ा, पांडुना, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, खंडवा, बुरहानपुर और खरगोन में बरसात की गतिविधियों के साथ येलो अलर्ट है। इसी के साथ मौसम में बदलाव भी और बीजापुर में पैंतालीस पॉइंट आठ, पृथ्वीपुर में पैंतालीस पॉइंट पांच, खजुराहो में पैंतालीस, शिवपुरी में चौवालीस और नौगांव में चौवालीस, दमोह में तैंतालीस पॉइंट छह, सागर में तैंतालीस पॉइंट छह, ग्वालियर में तैंतालीस पॉइंट पांच और रीवा में तैंतालीस पॉइंट चार के करीब तापमान भी रिकॉर्ड किया गया। कई जगहों पर गर्मी के तीखे तेवर तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन भी होगा। और दोस्तों अब मध्य प्रदेश वासियों को भारी भयंकर लूज जो गर्मी सता रही थी ना, जान माल का खतरा देखने को मिला था, उसकी वजह से दोस्तों काफी परेशानी हो रही थी। लेकिन अब राहत भरी खबर है, उतार चढ़ाव भी जारी है, बादलों की वजह के साथ परिवर्तन भी देखा जा रहा है। उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम में ठंडक के साथ काफी ज्यादा जगहों पर मिला जुला मौसम रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसी के साथ तीस से अधिक जिलों में दोस्तों जो है ना यहाँ पर आंधी आने के साथ बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में हलचल होते हुए नजर आएगी। इससे पहले दोस्तों बात की जाए यहाँ पर मानसून को लेकर, यानी कि दोस्तों मानसून अपडेट को लेकर बात की जाए तो मौसम विभाग की माने तो मानसून जो है ना यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों केरल के रास्ते आगे बढ़ते हुए कर्नाटक तरफ आ रहा है। और यहाँ पर बात करें मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश में बहुत जल्द प्री मानसून की गतिविधियां जारी रहेगी, जिसके कारण दोस्तों पूरे के पूरे मानसून की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में सोलह जून के आसपास मानसून एंट्री कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, सोलह जून के आसपास मानसून एंट्री कर सकता है। उसके बाद मध्य प्रदेश में झमाझम बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम बदलेगा और परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। तो कुछ कुछ जगहों पर उतार चढ़ाव भी अधिक से अधिक रहेगा। चार से पांच डिग्री तक तापमान गिरने के साथ मौसम में बदलाव भी होगा। प्रदेश में जल्द मानसून दस्तक भी देगा। शिवपुरी, इंदौर, धार, मांडू, बड़वानी, और बावन गजा, खरगोन, महेश्वर, खंडवा, ओंकारेश्वर, सीहोर, देवास में धूल भरी हवाओं के साथ मौसम में अधिक परिवर्तन है और मिला जुला मौसम रहने के साथ उतार चढ़ाव भी अधिक से अधिक देखा जा रहा है। वही दोस्तों, अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो आपके यहाँ पर मौसम में बदलाव और परिवर्तन हुआ कि नहीं और बरसात की गतिविधियों के कारण गर्मी से राहत मिली कि नहीं? जी हाँ दोस्तों, गर्मी से राहत मिली कि नहीं वो कमेंट करके जरूर बताना और अपने जिले और गांव का नाम भी कमेंट करके जरूर बताना कि ताकि आपको कमेंट में आपके यहाँ की मौसम की जानकारी बता सके। राहत नहीं मिली ना तो बहुत जल्द मिलेगी दोस्तों, बूंदाबूंदी के कारण मौसम बदल जाएगा और पंद्रह से बीस जून के अंदर अंदर दोस्तों मानसून की एंट्री हो जाएगी और झमाझम बरसात के साथ उससे पहले ही पांच छह दिन पहले प्री मानसून की गतिविधियों के साथ पूरे मध्य प्रदेश में मौसम बदलेगा। अगले चौबीस घंटों के दौरान तेज रफ्तार से हवाएं चलेगी और खास करके मौसम विभाग की माने तो यहां पर तूफानी हवाओं के साथ सिंगरौली, सीधी, उमरिया, छतरपुर, टीकमगढ़ जिलों में सबसे ज्यादा हवाओं का असर देखने को मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों जबलपुर, कटनी, भोपाल समेत आसपास के इलाकों का भी परिवर्तन होते हुए नजर आ रहा है। आप कहां पर रहते हैं मध्य प्रदेश में, हमें कमेंट करके जरूर बताना। इसी के साथ दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए पूरे मध्य प्रदेश की तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जबलपुर में बत्तीस तैंतीस रात के समय तो दिन में इकतालीस के आसपास तापमान है। गर्मी के तीखे तेवर से राहत तो कई जगहों पर परिवर्तन होने के साथ अगले चौबीस घंटों के दौरान थोड़ी गर्मी देखने को मिलेगी। कटनी की बात की जाए तो कटनी में भी मौसम मिला जुला उतार चढ़ाव जारी और रात के समय तीस इकतीस तो दिन के समय चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। बादल भी छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन है। भोपाल में तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा और रविवार सोमवार तक बूंदाबूंदी होते हुए नजर आएगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। सीधी की बात किया तो सीधी में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस के करीब तापमान है। गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन हो सकता है। यहाँ पर बड़वानी में उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय दोस्तों अड़तीस के आसपास तापमान है। लगभग शनिवार रविवार सोमवार तक बूंदाबूंदी और बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। ग्वालियर की बात करें तो बत्तीस तैंतीस चौंतीस रात के समय तो दिन के समय जो ना इकतालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा। गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन होगा। धार में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस बादल चलेंगे। शुक्रवार शनिवार रविवार को बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। उज्जैन की बात करें तो अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय सैंतीस के आसपास तापमान रहेगा और शनिवार रविवार शुक्रवार को बरसात हो सकती है। मौसम में ठंडक के साथ परिवर्तन होगा। हरदा की बात करें तो हरदा में तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान है। बुधवार गुरुवार तक बरसात हो सकती है। मौसम में ठंडक के साथ परिवर्तन होगा। शिवपुरी की बात करें तो बत्तीस तैंतीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी परिवर्तन होने के आसार है। मंदसौर की बात करें तो मंदसौर में रात के समय उनतीस तीस दिन में चालीस के नीचे तापमान है। शुक्रवार शनिवार रविवार तक बरसात हो सकती है। मौसम में ठंडक रहेगा। रायसेन की बात करें तो बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस रविवार तक बूंदाबूंदी और बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट भी है। शाजापुर की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय जो है ना यहाँ पर बताया जा कि पूरे के पूरे चालीस के आसपास तापमान रहेगा। शनिवार रविवार तक बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। विदिशा की बात करें तो बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में इकतालीस के आसपास तापमान रहेगा। रविवार तक बूंदाबूंदी और बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। श्योपुर की बात करें तो बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन है। मौसम विभाग की मान तो पूरे अशोकनगर में इकतीस बत्तीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। इसी के साथ सतना की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय दिन में इकतालीस के आसपास तापमान रहेगा। गर्मी के तीखे तेवर और मिला जुला मौसम रिकॉर्ड किया जा रहा है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि गुना में इकतीस बत्तीस रात के समय तो दिन में चालीस के आसपास तापमान है, बादल छाएंगे और गर्मी से थोड़ी राहत मिल रही है। एक तरफ तापमान पैंतालीस के करीब तो कहां दोस्तों चालीस के आसपास आधे जो है यहाँ पर पांच डिग्री तक गिरावट आई है। इसी के साथ खंडवा की बात करें तो खंडवा में तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान है, रविवार सोमवार तक बरसात हो सकती है।
मौसम विभाग की मान तो डिंडोरी में पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन हो सकता है। होशंगाबाद की बात करें तो इकतीस बत्तीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। सिंगरौली में अट्ठाईस उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। उमरिया की बात करें तो उमरिया में रात के समय दोस्तों यहाँ पर तीस इकतीस दो दिन के समय चालीस के नीचे तापमान आ चुका है, बादल छाएंगे और परिवर्तन होने के आसार है। रतलाम की बात करें तो अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में सैंतीस अड़तीस, शनिवार रविवार तक बरसात होगी, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन हो सकता है। इसी के साथ राजगढ़ में बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस बादलों के अवधि के साथ गर्मी के तीखे तेवर है। इसी के साथ देवास में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में सैंतीस अड़तीस, शनिवार रविवार सोमवार को बरसात होगी, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन है। यहाँ पर छतरपुर में तीस इकतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस पूरे सात दिन बादल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। अलीराजपुर में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस, शनिवार रविवार को बरसात होगी, बरसात की गतिविधियों के साथ अलर्ट है। बुरहानपुर की बात करें तो तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास, शुक्रवार शनिवार रविवार को बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। भिंड में दोस्तों तैंतीस चौंतीस रात के समय दिन में बयालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। सागर की बात करें तो इकतीस बत्तीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन होगा। इसी के साथ नीमच की बात करें तो उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान है, रविवार तक बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। इसी के साथ यहाँ पर पूरे के पूरे दतिया का मौसम बदल रहा है, उतार चढ़ाव जारी है। पन्ना में दोस्तों इकतालीस के आसपास तापमान है, सीहोर में चालीस के आसपास तापमान रहेगा, रीवा में इकतालीस बयालीस, सिवनी में दोस्तों जो है ना बुधवार तक बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा। शहडोल में बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन है। दमोह में बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में इकतालीस के आसपास तापमान रहेगा। इसी के साथ टीकमगढ़ में बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन, चालीस इकतालीस के करीब तापमान है। मौसम विभाग की मान तो झाबुआ में चार दिन बादल छाएंगे, उसके बाद रविवार सोमवार को बरसात की गतिविधियों के साथ अलर्ट है। यहाँ पर इंदौर में दोस्तों जो है ना बताया जा रहा है कि मंगलवार बुधवार गुरुवार शुक्रवार तक बरसात हो सकती है। मुरैना में दोस्तों जो है चालीस इकतालीस के करीब तापमान, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन है। नरसिंहपुर में बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, उतार चढ़ाव जारी। बालाघाट में यहाँ पर दोस्तों बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में बदलाव होगा। मंडला में चालीस के नीचे तापमान, उतार चढ़ाव जारी है। छिंदवाड़ा बैतूल अनूपपुर में बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन और यहाँ पर अनूपपुर के साथ आगर की बात करें तो तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान है। शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है, मौसम में ठंडक रहेगा। यहाँ पर निवाड़ी में दो सौ बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा। तो ये था मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और आप किस जिले, गांव या क्षेत्र में रहते हैं, यानी पूरे मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं दोस्तों, हमें कमेंट करके जरूर बताना।